नमस्कार, आप सभी का स्वागत है परीक्षा मित्र के इस YouTube channel पर। और आज अपन जिस पॉलिटिकल साइंस के टॉपिक पर डिस्कस करने जा रहे हैं वो टॉपिक है राजनीतिक संस्कृति। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, छोटा टॉपिक, बढ़िया टॉपिक जहाँ से प्रश्न आते हैं। और ये एक ऐसा टॉपिक है जो अपन कॉलेज टाइम पर या जब एमए भी करते हैं तब भी इतना ध्यान से नहीं पढ़ते हैं, केवल एग्जाम पास करना अपना व्यू होता है। तो बहुत ही परेशान करते हैं राजनीतिक विकास, राजनीतिक आधुनिकीकरण, राजनीतिक संस्कृति, राजनीतिक समाजीकरण जैसे टॉपिक जब यहाँ से प्रश्न पुटअप होते हैं एग्जाम में। तो आज अपना टॉपिक है राजनीतिक संस्कृति, राजनीतिक विकास, राजनीतिक आधुनिकीकरण और एक अल्प विकास का सिद्धांत था, अल्प निर्भरता का सिद्धांत था, ये अपन पहले डिस्कस कर चुके हैं। राजनीतिक संस्कृति के बारे में बात करते हैं। देखिए, राजनीतिक विकास की अवधारणा आई थी और राजनीतिक विकास से जुड़ा हुआ जो प्रमुख विचारक है वो था लूशियन पाई। आमंड ने काम किया था वहाँ पर कोलमैन के साथ, आमंड ने काम किया था पॉवेल के साथ, और यहाँ पर आमंड ने काम किया है वर्बा के साथ। तो जहाँ राजनीतिक विकास का प्रतिपादक जनक पिता कहा जाता है लूशियन पाई को, वहीं राजनीतिक संस्कृति का पिता कहा जाता है आमंड पावेल को। आमंड, ये यहाँ पर अपन बात करें राजनीतिक संस्कृति की, तो राजनीतिक विकास का जो अध्ययन किया गया उसमें आदर्श माना गया था पश्चिमी देशों को। राजनीतिक संस्कृति के संदर्भ में थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं कि राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा व्यवहारवादी क्रांति की देन है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि परंपरागत राजनीति विज्ञान में राजनीतिक संस्कृति जैसी अवधारणा नहीं थी। वहाँ पर राज्यों का अध्ययन किया जाता था, सरकारों का अध्ययन किया जाता था, सरकार की कार्यप्रणालियों का अध्ययन किया जाता था, औपचारिक संस्थाओं का अध्ययन किया जाता था। लेकिन राजनीतिक संस्कृति व्यवहारवादी क्रांति जो आधुनिक राजनीति विज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आती है और व्यवहारवाद से संबंधित है डेविड ईस्टन। आपने पढ़ा होगा ये टॉपिक जब अपन 11th 12th में आते हैं या ग्रेजुएशन करते हैं तो बुक्स में अवधारणा को जो सिद्धांतों का टॉपिक होता है उसमें पहला ही टॉपिक होता है राजनीति विज्ञान का क्षेत्र। तो डेविड ईस्टन व्यवहारवाद का जनक है यही, और व्यवहारवाद शिकागो विश्वविद्यालय से जुड़ा हुआ है, ये भी ध्यान रखने की बात है, लिख लीजिएगा आप। शिकागो विश्वविद्यालय से जुड़ी हुई अवधारणा है व्यवहारवाद। और जो राजनीतिक विकास की अवधारणा है ये जुड़ी हुई है प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से, प्रिंसटन विश्वविद्यालय से जुड़ी हुई है। ठीक है, तो व्यवहारवादी क्रांति की देन है और शास्त्रीय दृष्टिकोण की देन है। राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा में समष्टिवाद और व्यष्टिवाद दोनों तत्वों का समन्वय होता है। इसमें व्यवहारवादी दृष्टिकोण के साथ साथ परंपरागत दृष्टिकोण का भी आधा गुण पाया जाता है। यानी यहाँ पर राजनीतिक संस्कृति जब अपन देखते हैं किसी देश में राजनीतिक संस्कृति हुई या नहीं, राजनीतिक संस्कृति का मतलब है कि लोग राजनीति में बढ़ चढ़ कर के भाग लेने लगे हैं या नहीं, राजनीति से अपेक्षाएं रखते हैं या नहीं, मांगे आती हैं या नहीं, या मांगों जो निर्गत आते हैं व्यवस्था से उसके ऊपर कोई रिएक्शन आता है या नहीं आता है जनता का।
तो राजनीतिक संस्कृति है या नहीं है, तो ये न केवल आधुनिकता से जुड़ा हुआ है बल्कि ये परंपरागत दृष्टिकोण से भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि इसमें राज्य सरकार इनके बारे में भी जो आगत निर्गत होते हैं उनमें लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं उनको भी देखा जाता है। इसलिए कहा जाता है कि राजनीतिक संस्कृति एक संश्लेषणवादी अवधारणा है। अब राजनीतिक संस्कृति से जुड़े हुए प्रमुख विद्वान देखते हैं कौन कौन हैं जिनके बारे में अपन पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर दो विद्वान मैंने आपको बताए हैं, आमंड और वर्बा, साथ मिलकर के काम किया है इन्होंने। किसके ऊपर? आमंड और वर्बा ने राजनीतिक संस्कृति के ऊपर कार्य किया मिलकर के। आमंड और पावेल ने राजनीतिक विकास पर काम किया है। आमंड ने कोलमैन के साथ मिलकर के भी काम किया है राजनीतिक विकास पर। Coleman, Cavanagh, Finer, Wiseman, Arendt, Lichfield, ये एक विद्वान हैं जो राजनीतिक संस्कृति के साथ में जुड़े हुए हैं। इसमें कावनाटे ने तो बहुत ही बढ़िया काम किया, आगे देखेंगे अपन कावनाटे के राजनीतिक संस्कृति को किस तरीके से समझाने का प्रयास करते हैं। अरेंट लिचफर्ड, ये आपके लिए नया नाम हो सकता है तो याद कर लीजिएगा। राजनीतिक संस्कृति के तत्व क्या हैं, देखिए राजनीतिक संस्कृति के तत्वों के बारे में देखते हैं। मूल्यगत अभिरुचियाँ, इसका तात्पर्य है सरकार और जनता की श्रेणी होती है। यदि लक्ष्य अलग अलग है तो राजनीतिक संस्कृति निम्न श्रेणी की है। यानी जनता ने यदि शासक को चुना है, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति का निर्वाचन हुआ है, उन्हें बनाया है यदि, हालांकि भारत में प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है, तो यदि दोनों का लक्ष्य अलग अलग है तो इसका मतलब राजनीतिक संस्कृति निम्न श्रेणी की है। लोग उसमें या तो इंटरेस्ट नहीं लेंगे या फिर निर्गतों के ऊपर जो प्रतिक्रिया आएगी वो अच्छी नहीं आएगी, जो कि राजनीतिक व्यवस्था के लिए अच्छी बात नहीं है। यानी राजनीतिक संस्कृति निम्न श्रेणी की है। और यदि दोनों के लक्ष्य एक हैं तो राजनीतिक संस्कृति उच्च श्रेणी की है। दूसरी है प्रभावी अनुक्रिया। तात्पर्य है कि सरकार की नीति और निर्णय के प्रति जनता की प्रतिक्रिया कैसी है। यदि प्रक्रिया सकारात्मक है तो राजनीतिक संस्कृति उच्च श्रेणी की है और यदि प्रतिक्रिया नकारात्मक होती है तो राजनीतिक संस्कृति निम्न श्रेणी की होती है। तीसरा है आनुभविक विश्वास। इसका तात्पर्य है राजनीतिक संस्थाओं व नेताओं के प्रति जनता की सोच और विश्वास से है। यदि सोच सकारात्मक है तो राजनीतिक संस्कृति उच्च श्रेणी है, यदि सोच नकारात्मक है तो निम्न श्रेणी की। आपको समझ में आ रहा होगा राजनीतिक संस्कृति के बारे में कि जनता यदि राजनीति में भाग ले रही है, व्यवस्था में भाग ले रही है तो राजनीतिक संस्कृति है, भाग नहीं ले रही है तो राजनीतिक संस्कृति नहीं है।
अब भाग लेने में भी ये तीन तत्व बताते हैं। मूल्यगत अभिरुचियाँ, यदि अभिरुचि है सरकार के साथ में तो इसका मतलब है राजनीतिक संस्कृति उच्च श्रेणी की है, अभिरुचियाँ नहीं है तो इसका मतलब है कि राजनीतिक संस्कृति निम्न श्रेणी की है। अगर अनुक्रिया, तो पहली बात तो यही है कि अनुक्रिया हो रही है या नहीं हो रही है, अभिरुचि ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। दूसरी बात है कि अभिरुचि ले रहे हैं वो प्रभावी है या नहीं है। यदि प्रभावी है तो सकारात्मक है, यदि प्रभावी नहीं है तो नकारात्मक है। तीसरा है आनुभविक विश्वास, यानी जनता की सोच और विश्वास से है कि जनता किस तरीके से सोचती है। यदि सकारात्मक सोच है यानी व्यवस्था के साथ में चल रही है तो सकारात्मक है, और यदि व्यवस्था के विरोध में है तो सोच नकारात्मक है। बात करते हैं राजनीतिक संस्कृति की विशेषताओं की। क्या विशेषताएं हैं राजनीतिक संस्कृति की? राजनीतिक संस्कृति सामान्य संस्कृति से घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई होती है, यानी जो अपनी सामान्य संस्कृति होती है जिसमें अपना रहन सहन, खान पान, वेशभूषा, उसी के अनुसार अपनी संस्कृति किस तरीके से सोचती है। वामपंथी है, दक्षिणपंथी है, कम्युनिस्टवाद को सोचती है या कैपिटलिस्ट की तरफ जाना चाहती है। तो जो संस्कृति होती है वो राजनीतिक संस्कृति से मूल रूप से जुड़ी हुई होती है। राजनीतिक संस्कृति में राजनीतिक व्यवस्था में होने वाले परिवर्तनों के बारे में जानकारी मिलती है। संस्कृति से पता चलता है, राजनीतिक संस्कृति से पता चलता है कि व्यवस्था के साथ हैं लोग या व्यवस्था के साथ नहीं हैं, यानी आगामी चुनाव में क्या प्रतिक्रिया होगी ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है। परिवर्तन जो होने वाले होते हैं उनके प्रति अनुमान लगाया जा सकता है। राजनीतिक संस्कृति का निर्माण अनेक तत्वों से मिलकर होता है और राजनीतिक संस्कृति और समष्टिवाद व व्यष्टिवाद दोनों का समन्वय है, यानी संश्लेषणवादी अवधारणा है। एक ही शब्द आता है वहां पर कि राजनीतिक संस्कृति है संश्लेषणवादी, विश्लेषणवादी ऑप्शन पूछता है तो संश्लेषणवादी अवधारणा है राजनीतिक संस्कृति। राजनीतिक संस्कृति का पुराना नाम राष्ट्रीय चरित्र है, जिसको अपन राष्ट्रीय चरित्र बोलते थे कि किस तरीके का राष्ट्रीय चरित्र है, वही राजनीतिक संस्कृति है वर्तमान में। ये अमूर्त होती है, दिखाई नहीं देती है, ये प्रकट होती है, अभिव्यक्त होती है, लेकिन दिखाई नहीं देती है, नैतिक होती है। इसमें गतिशीलता होती है, यानी समय के साथ में ये अपने आप को परिवर्तित कर लेती है, परिवर्तनशील होती है। 1991 के पहले राजनीतिक संस्कृति एलपीजी के विरोध में थी, जो प्राइवेटाइजेशन किया गया, निजीकरण किया गया, कंपनियों के लिए बाजार खोला गया, इनका समर्थन नहीं करती थी। और जब एलपीजी को खोला गया पीवी नरसिम्हा राव के द्वारा 1991 में एलपीजी को अपनाया गया मनमोहन सिंह के द्वारा, तो उसके बाद में ये परिणाम निकले कि भारत में स्थायी सरकारें नहीं आई 6-7 साल तक।
तो लेकिन आज अपन उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, आज विदेशी कंपनी आ रही है, अपन उसको समर्थन दे रहे हैं, तो गतिशीलता लिए हुए होती है राजनीतिक संस्कृति। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट जहां से प्रश्न आते हैं, राजनीतिक संस्कृति का वर्गीकरण। आमंड और वर्बा अमिश्रित विशुद्ध रूप के रूप में राजनीतिक संस्कृति को बताते हैं। आमंड और वर्बा ने जो राजनीतिक संस्कृति का प्रयोग किया है, इसका वर्गीकरण किया है, वो वाइजमैन से मिलता जुलता है। वाइजमैन दो प्रकार की राजनीतिक संस्कृति बताता है, एक संकीर्ण और एक तो होती है मिश्रित और एक है अमिश्रित। दो प्रकार की राजनीतिक संस्कृतियों की बात करता है वाइजमैन, एक मिश्रित है और एक अमिश्रित है। तो मिश्रित जो संस्कृति है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा क्या है, टाइपिंग में मिस्टेक हो गई, टाइपिस्ट से अच्छे से टाइप नहीं किया इसको। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, आमंड और वर्बा ने दो प्रकार का राजनीतिक संस्कृति का वर्गीकरण किया है। नंबर एक अमिश्रित राजनीतिक संस्कृति है और दूसरी है मिश्रित राजनीतिक संस्कृति। अमिश्रित राजनीतिक संस्कृति तीन प्रकार की होती है और मिश्रित राजनीतिक संस्कृति चार प्रकार की होती है। तो अपने पास में डायरेक्ट प्रश्न आता है कि राजनीतिक संस्कृति आमंड वर्बा के अनुसार कितने प्रकार की है, तो सीधा आंसर है दो प्रकार हैं, मिश्रित और अमिश्रित। फिर वो पूछता है कि मिश्रित राजनीतिक संस्कृति कितने प्रकार की है, तो मिश्रित तो है चार प्रकार की और अमिश्रित है तीन प्रकार की। अपने को बिल्कुल भी रटना नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, साधारण है और ये याद भी होने वाली है। देखिए राजनीतिक संस्कृति दो प्रकार की, पहला है अमिश्रित राजनीतिक संस्कृति। अब अमिश्रित में क्या होता है, तीन प्रकार की हैं। पहला है संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति, ये निरंकुश टाइप की होती है, ये अल्प विकसित देशों में पाई जाती है। यहाँ पर धर्म, जाति, वंशवाद का प्रभाव देखने को मिलता है। यहाँ पर न तो संरचनात्मक विभेदीकरण होता है और न ही कार्यात्मक विभेदीकरण होता है। संरचनात्मक कार्यात्मक विभेदीकरण का मतलब है कि जो मुख्य संरचनाएं होती हैं, जैसे कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका है, तो तीनों अपना अपना अलग अलग काम करती हैं। विधायिका कानून बनाती है, कार्यपालिका बने हुए कानूनों को लागू करवाती है, न्यायपालिका उनकी व्याख्या करती है। तो ये जो देश होते हैं संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति वाले, यहाँ पर तीनों का विभेदीकरण नहीं होता है, बल्कि या तो जो सरकार होती है, शासन में जो होता है वो ही इनके ऊपर नियंत्रण बनाए रखता है, यानी कार्यों का विभेदीकरण नहीं होता है, कार्य एक ही केंद्र बिंदु से संचालित होते हैं। दूसरी है अधीनस्थ राजनीतिक संस्कृति, ये उपनिवेशिक देशों में पाई जाती है। यहाँ पर जनता सरकार से मांगे तो करती है, यानी आगत तो आते हैं, लेकिन उनके ऊपर कोई निर्णय सरकार नहीं देती है, उनको कभी भी पूरा नहीं करती है। जनता मांग करती रहती है कि ये अधिकार दीजिए, ये अधिकार दीजिए, ये कानून बनाइए, लेकिन सरकार उनके ऊपर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं देती है। यह है अधीनस्थ राजनीतिक संस्कृति। यानी ये जो व्यवस्था है ऊपर वाली संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति, निरंकुश राजनीतिक संस्कृति, इसमें देखिए जो प्रश्न आता है वही बता देता हूँ आपको यहाँ पे कि न तो आगत होते हैं न ही निर्गत, दोनों की कोई व्यवस्था नहीं होती। अधीनस्थ राजनीतिक संस्कृति में आगत तो होते हैं लेकिन निर्गत नहीं होते हैं। यानी आगत का मतलब है मांगे आती हैं सरकार के पास, जनता से आती हैं सरकार के पास मांगे आगत, और निर्गत निकलना, लेकिन कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होती है। फिर आती है सहभागी। ये आमंड और वर्बा के अनुसार इस प्रकार की राजनीतिक संस्कृति से सरकार जनता के प्रति उत्तरदायी रहती है, नेता और जनता में निरंतर संपर्क होता है, यानी इसमें आगत भी होते हैं और निर्गत भी होते हैं। इस प्रकार की राजनीतिक संस्कृति यूके और यूएसए में पाई जाती है। अब देखिए मिश्रित राजनीतिक संस्कृति क्या है। आगे बढ़ने से पहले यहीं पे समझा देता हूँ आपको। संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति प्लस अधीनस्थ राजनीतिक संस्कृति, इनको जोड़ना है इनके साथ में। पहली मिश्रित संस्कृति हो गई संकीर्ण और अधीनस्थ। दूसरी संकीर्ण और सहभागी, ये संकीर्ण है और यहाँ पर सहभागी या प्रजाभावी। तो पहली का नाम है संकीर्ण अधीनस्थ, दूसरी हो गई संकीर्ण प्रजाभावी। दो, तीसरी अधीनस्थ प्रजाभावी राजनीतिक संस्कृति, अधीनस्थ प्रजाभावी राजनीतिक संस्कृति। ठीक है, तो देखिए चार प्रकार की होती है मिश्रित राजनीतिक संस्कृति। आमंड वर्बा ने चार प्रकार बताए हैं, कौन कौन से हैं? संकीर्ण अधीनस्थ राजनीतिक संस्कृति, इसमें संकीर्ण और अधीनस्थ दोनों के लक्षण पाए जाते हैं। संकीर्ण सहभागी, इसमें जाति वंशवाद का प्रभाव देखने को मिलता है, भारत में ऐसी व्यवस्था है। तीसरी अधीनस्थ सहभागी, इसमें आंतरिक क्षेत्र में तो लोकतंत्र पाया जाता है लेकिन विदेश नीति अधीन होती है, यानी डोमिनियन स्टेट बोल सकते हैं इनको। और चौथी है नागरिक संस्कृति। आमंड और वर्बा सिविकल्चर इसकी बुक है। 1953 में नागरिक संस्कृति की चर्चा करता है, कहता है कि वर्तमान विकासशील देशों में नागरिक राजनीतिक संस्कृति पाई जाती है, इसको सिविक कल्चर बोलता है। ठीक है, ये चार संस्कृतियां हैं। सिविक का मतलब ही नागरिक होता है। तो सीधा सीधा प्रश्न मैं फिर बता देता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ी मिस्टेक हो रखी है नोट्स में। आमंड और पावेल के अनुसार, आमंड और वर्बा के अनुसार राजनीतिक संस्कृति दो प्रकार की है। एक है मिश्रित राजनीतिक संस्कृति और दूसरी है अमिश्रित राजनीतिक संस्कृति। दो प्रकार की है। मिश्रित राजनीतिक संस्कृति चार प्रकार की है, अमिश्रित राजनीतिक संस्कृति तीन प्रकार की है, संकीर्ण, अधीनस्थ, सहभागी। और फिर इन्हीं को मिला देना है, तीन आ जाएंगे। और चौथी है सीवी नागरिक संस्कृति। फिर आगे अपन बात करते हैं संकीर्ण और सहभागी कहाँ पर देखने को मिलती हैं? तो ये आगे बोलते हैं आंग्ल अमेरिकी राजनीतिक संस्कृति चार भागों में डिवाइड करते हैं। आंग्ल अमेरिकी राजनीतिक संस्कृति यूके, यूएसए, स्विट्जरलैंड। देखिए एक तो है महाद्वीपीय यूरोपीय राजनीतिक संस्कृति और एक आता है आंग्ल अमेरिकी। महाद्वीप यूरोप का मतलब जो यूरोप की संस्कृति है और आंग्ल अमेरिकी का मतलब ऐसे ब्रिटिश लोग जो अमेरिकी संस्कृति को अपना लिए धीरे धीरे, यूके, यूएसए, स्विट्जरलैंड। और महाद्वीपीय यूरोपीय राजनीतिक संस्कृति इटली, जर्मनी, स्पेन, फ्रांस। गैर पश्चिमी या पूर्व औद्योगिक राजनीतिक संस्कृति है भारत एशिया में, और सर्वाधिकारवादी राजनीतिक संस्कृति अफ्रीकी देशों में पाई जाती है। ये एग्जाम्पल जो आमंड वर्बा ने दिए हैं यही एग्जाम्पल अपने को देने हैं, अपने मन से अपना दिमाग नहीं लगाना है। भारत कौन सी श्रेणी में या एशिया के देश कौन सी श्रेणी में है, गैर पश्चिमी देशों में या पूर्व औद्योगिक देशों में। फिर आगे चलते हैं अपन। आमंड और वर्बा के अनुसार देखें तो भारत में संकीर्ण प्रजाभावी राजनीतिक संस्कृति पाई जाती है। सीधा सीधा प्रश्न पूछा जाता है, आमंड वर्बा के अनुसार भारत कौन सी श्रेणी में आता है? तो संकीर्ण सहभागी राजनीतिक संस्कृति में आता है। ऊपर भी मैंने आपको बताया है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आमंड और वर्बा उदारवादी और समाजवादी राजनीतिक संस्कृति की भी चर्चा करते हैं और कहते हैं कि उदारवादी राजनीतिक संस्कृति श्रेष्ठ होती है। अब आता है फाइनर का वर्गीकरण। देखिए फाइनर ने वर्गीकरण जो किया है उसमें आधार माना है सेना को, सैन्य शासन को। सैन्य शासन के आधार पर राजनीतिक संस्कृति का वर्गीकरण करता है। किस तरीके से देखिए, एक तो है सैनिक शासन की स्थापना हो ही नहीं सकती है। जैसे अपने पड़ोस में एक देश है जहाँ पर आए दिन सैनिक शासन की स्थापना हो जाती है, चाहे जहाँ, और सरकार है वो केवल कठपुतली है सेना की, तो सेना का शिकंजा ज़्यादा है। ठीक है, तो इस तरीके से उसने डिवाइड किया है कि कहाँ पर सैनिक शासन आ सकता है, कहाँ पर है ही है। जैसे अभी हाल ही में आपने देखा कि म्यांमार में सेना का शासन आ गया फिर से। तो अति विकसित राजनीतिक संस्कृति यानी जहाँ पर सैन्य शासन की संभावना ही नहीं है, और आप जानते हैं कि यूएसए, यूके ऐसे ही देश है जहाँ पर सैन्य शासन की संभावना नहीं है, तो इसको फाइनर कहता है अति विकसित राजनीतिक संस्कृति। विकसित राजनीतिक संस्कृति ये पश्चिमी यूरोप के देशों में पाई जाती है। हालांकि मिस्र और क्यूबा तानाशाही, यहाँ पर भी सैनिक शासन की स्थापना की संभावना बहुत कम है, लेकिन मिस्र और क्यूबा का एग्जाम्पल नहीं है यहाँ पे, यह पश्चिमी यूरोप देशों में पाई जाती है विकसित राजनीतिक संस्कृति। अल्प विकसित राजनीतिक संस्कृति, इस प्रकार की राजनीतिक संस्कृति विकासशील देशों में पाई जाती है। यहाँ पर सैनिक शासन की स्थापना सबसे अधिक है, सीरिया, म्यांमार, लेबनान ऐसे ही एग्जाम्पल हैं।
तो ये तीन वर्गीकरण करता है कौन? फाइनर। याद रखने की यहाँ पे बात है कि फाइनर सेना के आधार पर, सैन्य शासन के आधार पर इनका वर्गीकरण करता है। आधार सेना को मानता है। विकसित, अति विकसित, विकसित और अल्प विकसित तीन भागों में डिवाइड करता है। फिर अपन बात करते हैं अरेंड लिचफर्ड का। हो सकता है ये नाम आपने पहली बार सुना हो। तो अरेंड लिचफर्ड की बुक है पैटर्न ऑफ डेमोक्रेसी, 1998 में आती है। राजनीतिक संस्कृति को दो भागों में वर्गीकृत किया जाता है। दो भाग कौन कौन से हैं? मास एलिट। मास कहा जाता है जनसमूह, बहुत बड़ा जो जनसमूह होता है उसको मास कहा जाता है। मास एलिट, नव अभिजन। लिचफर्ड के अनुसार नव अभिजनवादी विचारक हैं लिचफर्ड। जन सरकार में जनता की सहभागिता होती है तो उसे जन राजनीतिक संस्कृति कहते हैं, परंतु जब सरकार पर अभिजन वर्ग का नियंत्रण होता है तो अभिजन वर्ग राजनीतिक संस्कृति कहते हैं। यानी लिचफर्ड के अनुसार राजनीतिक संस्कृति दो प्रकार की है, एक है एलिट political culture और दूसरा है मास political culture. एलिट का मतलब आप जानते हैं अभिजन, और मास का मतलब है जनसाधारण। जब जनसाधारण राजनीतिक संस्कृति में भाग लेने लग जाता है तो वह मास political culture कहलाता है, और जब अभिजनवादी राजनीतिक संस्कृति में ज़्यादा पार्टिसिपेट करता है तो वो एलिट political culture कहलाता है। इतनी सी बात है। अब आता है कावनाटे। कावनाटे ने पीडी के अनुसार इनका वर्गीकरण किया है और दो प्रकार की राजनीतिक संस्कृति बताता है कावनाटे। कावनाटे का वर्गीकरण भी इम्पोर्टेंट है। देखिए आमंड वर्बा भी दो प्रकार बताते हैं। कौन कौन से प्रकार बताए थे आमंड वर्बा ने? आमंड और वर्बा दो प्रकार बताते हैं, मिश्रित और अमिश्रित राजनीतिक संस्कृति। उसी में संकीर्ण, अधीनस्थ और सहभागी की बात करते हैं, और जो मिश्रित है उसमें संकीर्ण, अधीनस्थ, संकीर्ण, सहभागी, अधीनस्थ, सहभागी तीन, और चौथा है नागरिक कल्चर। फाइनर सेना के आधार पर वर्गीकरण करता है, विकसित राजनीतिक संस्कृति, अल्प विकसित राजनीतिक संस्कृति और विकासशील राजनीतिक संस्कृति, तीन भागों में बांट देता है सेना के आधार पर। और तीसरा अपन ने अभी देखा लिचफर्ड का। लिचफर्ड जो वर्गीकरण करता है उसमें अपन ने देखा यहाँ पर कि अरेंड लिचफर्ड मास और एलिट क्लास में वर्गीकरण करता है, एक मास क्लास और एक एलिट। जब मास का मतलब है जनसाधारण और एलिट का मतलब है अभिजनवादी। कावनाटे की बात करते हैं अपन, पीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति और दूसरी है इसकी श्रेणीगत राजनीतिक संस्कृति। पीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति उपपीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति, उच्च वर्ग की राजनीतिक संस्कृति और मध्य वर्ग की, यानी श्रेणियों में विभाजित कर दिया आर्थिक आधार पर। उच्च वर्ग की राजनीतिक संस्कृति, मध्य वर्ग की राजनीतिक संस्कृति और निम्न वर्ग की राजनीतिक संस्कृति। और पीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति, उपपीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति। तो सीधा सीधा कावनाटी के अनुसार राजनीतिक संस्कृति का वर्गीकरण दो भागों में, पीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति और श्रेणीगत राजनीतिक संस्कृति। श्रेणियों का विभाजन इसने आर्थिक आधार पर किया है, उच्च वर्ग की राजनीतिक संस्कृति और मध्य वर्ग की राजनीतिक संस्कृति, पीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति और उपपीढ़ीगत राजनीतिक संस्कृति। राजनीतिक संस्कृति के आधार पर राजनीतिक व्यवस्थाओं का वर्गीकरण। राजनीतिक संस्कृति के आधार पर राजनीतिक व्यवस्थाओं का वर्गीकरण। आमंड और वर्भा राजनीतिक संस्कृति के आधार पर राजनीतिक व्यवस्थाओं के चार भागों में बांटते हैं। ये जो पहले अपन ने पढ़ा एंग्लो अमेरिकी राजनीतिक व्यवस्था जो यूके यूएसए में पाई जाती है, रिवाइज हो रहा है वापस। यह राजनीतिक खेल की तरह है, सरकार जनता के प्रति उत्तरदायी होती है और यहाँ लोकतंत्र का उच्च गुणात्मक स्तर पाया जाता है, यानी आगत और निर्गत दोनों के तत्व यहाँ पर पाए जाते हैं। दूसरा है महाद्वीपीय यूरोपियन राजनीतिक व्यवस्था। यह संस्कृति पश्चिमी यूरोपीय देशों में पाई जाती है। यहाँ पर लोकतंत्र तो पाया जाता है लेकिन गुणात्मक स्तर पर यूके व यूएसए की तुलना में कम होता है। यहाँ पर उपसंस्कृतियाँ भी पाई जाती हैं, यानी उपसंस्कृतियों का मतलब है दलों में विचारधारा के आधार पर कठोर विभाजन पाया जाता है, बहुत सारी संस्कृतियाँ होती हैं। इस कारण से यहाँ पर त्रिशंकु संसद की स्थिति में अस्थिरता पाई जाती है। त्रिशंकु संसद का मतलब है कि गठबंधन की सरकारें बनती हैं, जैसा भारत में अटल जी के समय पर गठबंधन की सरकार बनी थी। सार्टोरी उपसंस्कृतियों को ध्रुवीकृत बहुलवाद का नाम देते हैं। पूर्व औद्योगिक राजनीतिक व्यवस्था, तीसरा पॉइंट। इस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था विकासशील देशों में पाई जाती है। यहाँ पर लोकतंत्र तो पाया जाता है लेकिन साथ में धर्म, जाति और देशवाद का प्रभाव भी देखने को मिलता है। फिर आती है सर्वाधिकारवादी राजनीतिक व्यवस्था। आमंड और वर्भा के अनुसार इस प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था साम्यवादी देशों में पाई जाती है। यहाँ पर जनता के पास कोई अधिकार नहीं होता है और लोकतंत्र भी नहीं पाया जाता है। तो ये आमंड और वर्भा के अनुसार राजनीतिक संस्कृति के आधार पर राजनीतिक व्यवस्थाओं का वर्गीकरण है। और राजनीतिक संस्थाओं का वर्गीकरण दोनों ने जो किया है वो दो प्रकार का मिश्रित है, मिश्रित है। और ये कि उन राजनीतिक संस्कृति के आधार पर राजनीतिक व्यवस्थाएं किस तरीके से विभाजित होती हैं वो वर्गीकरण इन्होंने किया है।
फिर आगे देखते हैं अपन भारतीय राजनीतिक संस्कृति की चर्चा कर लेते हैं। भारतीय संस्कृति के संबंध में माइनर वीनर ने अध्ययन किया है, मॉरिस जोन्स ने अध्ययन किया है। माइनर वीनर और भारतीय राजनीतिक संस्कृति, वीनर की पुस्तक है political square in India. Political square in India में भारतीय राजनीतिक संस्कृति को दो भागों में बांटते हैं, वही अभिजनवादी राजनीतिक संस्कृति और जनवादी राजनीतिक संस्कृति। एक एलिट राजनीतिक संस्कृति है और एक मास, जो अरेंड लिजफर्ड इसका डिवाइडेशन करता है, वैसा ही डिवाइडेशन यहाँ पर मायरन विनर ने भारत के संदर्भ में किया है कि दो प्रकार की राजनीतिक संस्कृति होती है, एक इंडिया है, एक भारत है। एक पैसे वाले लोग हैं, अभिजनवादी लोग हैं, और दूसरी तरफ ऐसे लोग हैं जो जनसाधारण हैं, मास हैं। मॉरिस जोन्स अपनी पुस्तक इंडियन गवर्नमेंट और पॉलिटिक्स में राजनीतिक संस्कृति को भाषा का नाम देता है और तीन प्रकार की भाषाएं देता है। यानी ये कहता है कि भारत में राजनीतिक संस्कृति यानी भाषा ये बोलता है, संस्कृति को भाषा बोलता है, यानी राजनीतिक संस्कृति का नाम मॉरिस जोन्स भाषा देता है। और ये कहता है कि भारत में तीन प्रकार की संस्कृति पाई जाती है, यानी तीन प्रकार की भाषाएं होती है। एक परंपरागत भाषा, ये जनवादी राजनीतिक संस्कृति के समान है, इसमें धर्म, जाति, क्षेत्र का प्रभाव देखने को मिलता है। दूसरी है आधुनिक भाषा, ये विनर की अभिजनवादी राजनीतिक संस्कृति से संबंधित है, यानी इसमें पश्चिमीकरण का प्रभाव देखने को मिलता है, यानी ऐसे युवा हैं जो लोकतंत्र, अधिकार, स्वतंत्रता इनकी मांग करते हैं। एक है संतों की भाषा, इस प्रकार की भाषा में त्याग, बलिदान पर बल दिया जाता है, जैसे गांधी जी की राजनीतिक संस्कृति संतों की भाषा थी। तो तीन प्रकार की इन संस्कृति के लिए पहली बात तो यही है कि किसने भाषा शब्द का प्रयोग किया है, मॉरिस जोन्स ने किया है। मॉरिस जोन्स की बुक कौन सी है, इंडियन गवर्नमेंट ऑफ पॉलिटिक्स है। फिर ये तीन प्रकार की भाषाएं की बात करता है, तीन प्रकार की राजनीतिक संस्कृतियों की बात करता है, परंपरागत, आधुनिक और संतों की। परंपरागत मास यानी जनसाधारण से जुड़ी हुई है, आधुनिक भाषा है ये एलिट क्लास से जुड़ी हुई है, और संतों की भाषा है ये त्याग बलिदान जैसी बातों से जुड़ी हुई है, जैसे महात्मा गांधी की राजनीतिक संस्कृति। फिर देखिए एक इम्पोर्टेंट प्रश्न यहाँ पे जो आता है, एक इनके बारे में देख लेते हैं अपन। भिखू पारिक बहुसंस्कृतिवाद से जुड़े हुए विचारक हैं, याद रखिएगा। भिखू पारिक और will Kymlicka, Michael Walzer, ये माइकल वोल्जर समुदायवादी भी हैं, और माइकल वोल्जर, चार्ल्स टेलर, ये बहुसंस्कृतिवाद से भी जुड़े हुए हैं।
तो भिखू पारिख एक भारतीय समुदायवादी विचारक हैं जो ब्रिटेन में सांसद भी हैं। और माइकल वोल्जर will Kymlicka से प्रभावित होकर कहते हैं कि किसी व्यक्ति व समाज की शक्ति का स्रोत संस्कृति होती है। यदि किसी व्यक्ति और समाज को नष्ट करना है तो उसकी संस्कृति को अलग कर दो उससे। भिखू पारिख आगे लिखते हैं कि वैश्वीकरण के कारण भारतीय संस्कृति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा है, इसलिए हमें वैश्वीकरण को बहुत ही सोच समझ कर अपनाना चाहिए। Will Kymlicka की एक बुक का याद रखिएगा, नागरिकता के संबंध में लिखते हैं ये मल्टीकल्चरलिज्म सिटीजनशिप, बहुसंस्कृतिवाद नागरिकता। ये will Kymlicka की बुक है, याद रख लीजिएगा, मल्टीकल्चरलिज्म सिटीजनशिप। भिखू पारिख की बुक है रीथिंकिंग मल्टीकल्चरलिज्म, 2000 में ये बुक आई थी। और भारत में जो सांस्कृतिक विविधता है जो बनी रहनी चाहिए, वैश्वीकरण इस विविधता को समाप्त कर रहा है। अब तीसरा जो एक पॉइंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आमंड वर्बा के लिए कि आमंड और वर्बा तीन प्रकार के संस्कृति के झुकाव बताते हैं या आयाम बताते हैं। यहाँ से सीधा सीधा प्रश्न आता है झुकाव और आयाम से संबंधित। तीन प्रकार के झुकाव हैं। यानी राजनीतिक संस्कृति, कोई व्यक्ति क्यों राजनीति, कुछ लोग होते हैं जो मतलब वोट डालने नहीं जाते हैं, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। कुछ लोग होते हैं जो वोटिंग के टाइम पर हजारों किलोमीटर दूर से भी आ जाते हैं वोट डालने के लिए। तो ऐसा क्यों होता है, ऐसा राजनीतिक झुकाव क्यों आता है? तो तीन कारण बताता है आमंड और वर्बा: ज्ञानात्मक झुकाव, भावनात्मक झुकाव और एक है मूल्यांकनात्मक। ज्ञानात्मक झुकाव का मतलब है कि अपने ज्ञान के कारण, नॉलेज के कारण, जैसे नरेंद्र मोदी के टाइम पर ये हुआ था 2014 में कि ऐसे लोग भी वोट डालने आए थे जो शायद वो बाहर रहते थे और कभी वोट देने नहीं आते थे, वो भी आए थे। क्यों? क्योंकि ज्ञान के कारण किसी राजनीतिक संस्था या नेता के प्रति झुकाव उत्पन्न होता है तो उसे ज्ञानात्मक झुकाव कहते हैं, और यही हुआ था 2014 में। भावनात्मक झुकाव जो अपने धर्म, जाति, क्षेत्र आदि से संबंधित किसी राजनीतिक संस्था या नेता के प्रति झुकाव होता है। मूल्यांकनात्मक झुकाव जब किसी राजनीतिक संस्था नेता का अध्ययन करने के पश्चात लगाव और झुकाव उत्पन्न होता है उसे मूल्यांकनात्मक, यानी मूल्यांकन किया उसने, तीन नेता हैं, तीनों में मूल्यांकन किया और लगा कि ये ज़्यादा बेहतर है, तो वो है मूल्यांकनात्मक झुकाव। भावनात्मक जिसमें भावनाएं जुड़ी होती हैं, और ज्ञानात्मक अपने नॉलेज के कारण। आमंड वर्बा चार प्रकार के आयाम भी बताते हैं: राष्ट्रीय अभिज्ञान, साथियों के बारे में ज्ञान, निर्गत के बारे में ज्ञान, निर्णयकर्ता के बारे में ज्ञान। इन कारण से भी व्यक्ति राजनीतिक संस्कृति के प्रति प्रभावित होता है। राष्ट्रीय भावना हो, साथियों के बारे में ज्ञान, निर्गत की सरकार क्या कर रही है, क्या आउटपुट आ रहे हैं, अच्छा किया है, बुरा किया है, तो यदि उसके बारे में उसको नॉलेज है तो वो वोट के लिए या राजनीतिक संस्कृति की तरफ प्रेरित होता है। निर्णयकर्ता के बारे में ज्ञान, आमंड और वर्भा के अनुसार झुकाव व आयाम से हमें राजनीतिक व्यवस्था के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। ये टॉपिक था अपना राजनीतिक संस्कृति के बारे में। थोड़ा सा मिसप्रिंट के कारण डिस्टर्बेंस जरूर हुआ है, लेकिन बेहतर कंटेंट था जो भी मैंने आपको बताया। अपन ने किन किन का वर्गीकरण देखा, आमंड और वर्भा का वर्गीकरण देखा, इंपॉर्टेंट। कावनाटे का वर्गीकरण फाइनर सेना के आधार पर करता है। अरेंड लिचफार्ड का वर्गीकरण देखा अपन ने, जिसमें एलिट और मास में विभाजित करता है। तो ये महत्वपूर्ण टॉपिक थे। आमंड और वर्बा राजनीतिक संस्कृति में ये मान लीजिए कि 50% टॉपिक को कवर कर लेते हैं। Lot of thanks for discussion. फिर मिलेंगे अपन किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में।